Hello and welcome to Poonam's kitchen. आज की रेसिपी है masala milk. Masala milk बनाने के लिए मैंने लिया है दो बोल में वार्म मिल्क, हल्का सा गरम दूध है। एक बोल में डाली है kesar, दूसरे बोल में डाले हैं काजू और खसखस। ये मैंने बारह काजू डाले हैं और थ्री फोर्थ टेबलस्पून खसखस डाली है। अब एक बर्तन में लेना है एक लीटर दूध। दूध को मैंने पहले से ही बॉईल कर दिया है। ये बॉईल किया हुआ दूध है। दूध आप कोई भी ले सकते हैं, पैकेट वाला भी ले सकते हैं, फुल फैट मिल्क भी ले सकते हैं। पाँच मिनट के लिए दूध में kesar डाल के रखनी है और पाँच मिनट के लिए दूध में खसखस और काजू डाल के रखने हैं। काजू और खसखस को ग्राइंड कर लेना है। काजू और खसखस को ग्राइंड कर लिया है। गैस की फ्लेम को मीडियम और लो के बीच में रखना है। ये मैंने काजू और खसखस को ग्राइंड कर लिया है। अब उसे दूध में मिला दिया है। अब डाल दिया है kesar वाला दूध। मिला देना है और पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर बॉईल करना है। दूध को बॉटम में लगने नहीं देना है, चलाते रहना है। अब डाल दिया है dry fruits. Dry fruits में मैंने लिया है काजू, बादाम और पिस्ता। गैस की फ्लेम को मीडियम और लो के बीच में रखना है। दूध को बॉईल करके आधा नहीं करना है, रबड़ी नहीं बनानी है। ये हम बना रहे हैं masala milk. इस वक्त गैस की फ्लेम मीडियम है। इलायची डाली है। अब दूध को बॉईल किए हुए सात आठ मिनट हो गए हैं। अब डाल देनी है चीनी। शुगर डालकर मिला देना है। मैंने यहाँ पर चार टेबलस्पून शुगर डाली है। आप अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं।
ये रेडी हो गया है masala milk. इसे आप kesar milk बोल सकते हैं, kadhai doodh बोल सकते हैं। दूध को ज़्यादा गाढ़ा करके रबड़ी नहीं बनानी है। ये रेडी है masala milk. इसमें kesar ड्राई फ्रूट्स का टेस्ट है। ये बहुत ही tasty बनता है और healthy भी होता है। इसे आप मानसून में अपने घर में ज़रूर बनाएं। आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। Like, share and subscribe. Thanks for watching.